StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों कई बार आप सुनते रहते होंगे कि बहुत सारे जो इंडियन फूड प्रोडक्ट्स हैं उनको फॉरेन कंट्रीज के द्वारा रिजेक्ट किया गया है। रिसेंटली आपको याद होगा भारतीय मसालों के बारे में काफ़ी चर्चा हुई थी। एवरेस्ट, एमडीएच, ये जो मसाले हैं इनको कई देशों ने रिजेक्ट किया, जैसे कि सिंगापुर, हांगकांग, इनफैक्ट टर्की तक ने भारतीय मसालों को रिजेक्ट किया था। लेकिन मैं आपको बता दूं, ये सिर्फ ऐसा नहीं होता है कि भारतीय मसालों को या फिर भारतीय प्रोडक्ट्स को रिजेक्ट किया गया है। कई ऐसे प्रोडक्ट्स होते हैं जो फॉरेन कंट्रीज में भारत आने की कोशिश करते हैं, लेकिन भारत भी उसको रिजेक्ट करता है। And let me tell you, यहां पर आप खबर देख सकते हो, करीब 1500 से ज़्यादा जो इंपोर्टेड फूड आइटम्स हैं उसको भारत ने रिजेक्ट किया है पिछले दो सालों में। ये खबर आप देख सकते बेसिकली जो मिंट है उसकी तरफ से रिपोर्ट जारी किया गया, imported cheese and whisky they may not have made it past India's check post. और इसी के बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा कि आखिरकार कौन से प्रोडक्ट्स हैं जिसको लेकर रिजेक्ट किया है भारत ने, कब रिजेक्ट किया, साथ ही साथ आखिरकार भारत में ये रेगुलेशन कौन इंप्लीमेंट करता है, क्योंकि हम इंपोर्टेड फूड आइटम्स की बात कर रहे हैं, क्या सिस्टम है भारत के अंदर, वो सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले मैं आपको बता दूं कि कल से हमारा जो नया बैच है GS Foundation UPSC 2025 का प्रतिज्ञा बैच, ये स्टार्ट हो रहा है। खास बात यह है कि अगर आप ये बैच लेते हो, एनरोल करते हो, और अगर आपका 2025 का प्रीलिम्स भी क्रैक हो जाता है, मैं पूरे UPSC एग्जाम की बात नहीं कर रहा हूं, अगर आपका प्रीलिम्स भी क्रैक हो जाता है तो जो पूरा फीस है आपका वो रिफंड कर दिया जाएगा और साथ ही साथ एक साल की एक्स्ट्रा वैलिडिटी भी आपको दी जाएगी। तो ज्वाइन करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में लिंक है और आपको यूज करना है ये code ANKITLIVE to get maximum discount. And इसके अलावा अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको भी आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले ये देखते हैं कि एग्जैक्टली चल क्या रहा है। जैसा कि मैं आपको बोल रहा था, कई बार हेडलाइंस में सुनने को मिलता है कि जो इंडियन स्पाइसेस हैं, भारतीय मसाले हैं, उनको फॉरेन कंट्रीज के द्वारा बैन किया गया है क्योंकि उसमें बहुत सारा पेस्टिसाइड देखने को मिला है। मतलब जितना रिक्वायरमेंट है उससे ज़्यादा, लिमिट से ज़्यादा पेस्टिसाइड देखने को मिला है। लेकिन यहां पर जो रिपोर्ट आई है उसमें बताया गया है कि भारत भी बहुत सारे जो इंपोर्टेड फूड कंसाइनमेंट्स होते हैं उसको रिजेक्ट किया है। और आप देख सकते हो, बताया यह जा रहा है कि 1500 से ज़्यादा जो इंपोर्टेड फूड प्रोडक्ट्स हैं उसको भारत ने पिछले दो फाइनेंशियल ईयर से रिजेक्ट किया है क्योंकि वो भारत की जो क्वालिटी और सेफ्टी है उसके पैरामीटर को मैच नहीं कर पा रहे थे। और ये सब कुछ किया गया है भारत के फूड रेगुलेटर के द्वारा। एंड I am sure आप सबने सुना होगा एफएसएसएआई के बारे में, और इसके बारे में आपको आगे बताऊंगा। लेकिन यहां पर आप देख सकते हो सबसे बड़ी बात यह है कि जो भारत ने फूड आइटम्स को रिजेक्ट किया है वो बहुत सारे देशों से बिलोंग करते हैं, इनफैक्ट डेवलप्ड कंट्रीज से भी, यूरोप के कुछ देश, मतलब कि एग्जैक्टली कंट्रीज का नाम यहां पर नहीं बताया गया है, लेकिन बहुत से ऐसे देश हैं जहां से फूड आइटम्स भारत आ रहा था, उसको भारत ने कहा है कि आप वापस ले लीजिए, हम इसको एक्सेप्ट नहीं कर सकते। हाँ, ये बात है कि देखिए, जब भारतीय मसालों की बात हुई थी, आपको याद होगा, उसके अंदर ये बोला गया सिंगापुर और हांगकांग के द्वारा कि उसमें इथेलीन ऑक्साइड मौजूद है, जो कि एक कैंसर कॉजिंग पेस्टिसाइड है और वो परमिसिबल लिमिट से ज़्यादा है, इसीलिए इसको एक तरह से रिजेक्ट किया गया था। और इसी को ध्यान में रखते हुए भारत की जो एफएसएसएआई है उन्होंने मई के महीने में ही ऑर्डर दे दिया था पिछले साल कि इसको लेकर एक कॉम्प्रिहेंसिव टेस्टिंग की जाएगी, मतलब देश भर में जितने ब्रांड्स ऑफ स्पाइसेस हैं उसकी प्रॉपर टेस्टिंग की जाएगी और देखा जाएगा कि क्या वो स्टैंडर्ड्स को मीट करते हैं कि नहीं। खैर, क्वेश्चन अब आपके मन में सबसे पहले यह आएगा कि यहाँ पर कब इन सारे प्रोडक्ट्स को, ये जो 1500 प्रोडक्ट्स की हम बात कर रहे हैं, भारत ने कब इसको रिजेक्ट किया और कौन से प्रोडक्ट को रिजेक्ट किया। देखो, सबसे पहले यहां पर बताया गया कि जो फाइनेंशियल ईयर 2022-23 था उसमें एफएसएसएआई ने हजार से ज्यादा जो इंपोर्टेड फूड आइटम्स हैं उसको रिजेक्ट किया था। और इसमें जो आइटम्स हैं जैसे कि आप देख सकते हो, चीज हो गया, आलमंड्स हो गए, milk, milk products, alcoholic beverages जैसे कि whisky, dates, apples, coffee, sea food, chocolates, बहुत तरह के प्रोडक्ट्स हैं, इसको 2022-23 में रिजेक्ट किया गया था। फिर 2023-24 का जो फाइनेंशियल ईयर है, जो लास्ट फाइनेंशियल ईयर है, इसमें भी करीब 550 प्रोडक्ट्स को रिजेक्ट किया गया क्योंकि भारत की जो फूड सेफ्टी स्टैंडर्ड है उसको वो मीट नहीं कर पाए थे। तो इससे आपको पता चलेगा कि 1500 से ज्यादा फूड प्रोडक्ट्स को भारत ने रिजेक्ट किया है पिछले दो वर्षों में। अब एग्जैक्टली कौन-कौन से देश हैं इसके बारे में यहां पर मिंट के अंदर नहीं बताया गया और मैं भी थोड़ा रिसर्च करने की कोशिश किया तो एग्जैक्टली जो कंट्रीज के नाम है वो यहां पर अभी तक पता नहीं चल पाया है। ऑल्दो मैं आपको यहां पर बता दूं, जो डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स है उन्होंने यहां पर लिस्ट ऑफ कंट्रीज प्रिपेयर कर ली है, क्योंकि क्या होता है ना, ये कोई छोटी बात नहीं है। अगर भारत किसी देश के प्रोडक्ट्स को रिजेक्ट कर रहा है तो उसका प्रॉपर रिकॉर्ड हमारे पास होना चाहिए, ताकि फ्यूचर में अगर उस देश से, उस पर्टिकुलर कंपनी से कोई प्रोडक्ट वापस भारत आता है तो उसके ऊपर और अच्छे से निगरानी रखी जाए, यहां पर बताया गया है। और मैं आपको बता दूं, भारत 100 से ज्यादा देशों से जो फूड आइटम्स हैं वो यहां पर इंपोर्ट करता है। खैर, अब क्वेश्चन यह है कि भारत के अंदर अथॉरिटी क्या है, किसके पास अथॉरिटी है इस तरह के इंपोर्टेड फूड आइटम्स को रिजेक्ट करने की। देखो, क्योंकि क्या है ना कि कंफ्यूजन हो जाता है, क्योंकि भारत में जो आइटम्स वगैरह आते हैं, बहुत सारी चीजें आती हैं, it's not just about food items, तो उसकी ज्यादातर जिम्मेदारी जो मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स के अंदर आप देखोगे DGFT, directorate general of foreign trade, उनके द्वारा ली जाती है। लेकिन जब हम फूड आइटम्स की बात करते हैं तो यहां पर S F S S A I, that is food safety and standard authority of India, ये स्टैब्लिश किया गया था 2006 के एक्ट के तहत। और इसके अंदर, इस एक्ट के अंदर बेसिकली जो एक प्रॉपर साइंस है ना कि भारत में जो स्टैंडर्ड होगा फूड प्रोडक्ट्स का वो क्या होगा, उसके पीछे का साइंस क्या है, वो इसके अंदर स्टैब्लिश किया गया था कि यहां पर मैन्युफैक्चर को क्या-क्या करना चाहिए, स्टोरेज उसका कैसे करना चाहिए, डिस्ट्रीब्यूशन, सेल, इंपोर्ट, ये सारी चीजें कैसी होंगी। क्योंकि देखिए ये बहुत सेंसिटिव मामला है। अब जैसे मान लो अगर मैं कहता हूं कि कोई आ, सीमेंट या फिर टाइल अगर आप मंगा रहे हो बाहर से कहीं किसी दूसरे देश से, तो वो तो फिर भी चल जाएगा, आप किसी आइटम में यूज़ करो। कोई टीवी आप इंपोर्ट कर रहे हो, टीवी मान लो खराब निकला तो अल्टीमेटली कोई एक इंसान को हार्म नहीं करेगा। लेकिन फूड आइटम्स ऐसी चीज़ है जो आप उसको डायरेक्टली कंज्यूम करते हो और ये इससे डायरेक्टली आपको हार्म हो सकता है। अगर कंटामिनेटेड रहा तो इंसान की मृत्यु भी हो सकती है। तो इसके ऊपर निगरानी रखना बहुत जरूरी है। तो यहाँ पर जो स्टैंडर्ड स्टैब्लिश किया गया था 2006 के एक्ट के तहत, वो दोनों ही फूड पर इंप्लाई करता है, चाहे वो डोमेस्टिक के अंदर कोई मैन्युफैक्चर हो या फिर कोई इंपोर्टेड हो, तो वो सारी जिम्मेदारी एफएसएसएआई के तहत ही होती है यहाँ पर। और इनफैक्ट आप देख सकते हो यहाँ पर जो कॉमर्स मिनिस्ट्री, क्योंकि एफएसएसएआई ध्यान रखिएगा ये हेल्थ मिनिस्ट्री के अंदर में आती है और जो directorate general of foreign trade है ये कॉमर्स मिनिस्ट्री के अंदर में आती है। और जब यहाँ पर ये सारी चीजें हो रही थी, इसी की वजह से कॉमर्स मिनिस्ट्री ने यहाँ पर क्लैरिफिकेशन दिया था कि भारत में जो फूड रेगुलेटर है एफएसएसएआई, वही इन सारी चीजों पर फोकस करती है। Import regulation, market surveillance, consequential measures क्या होगा, वो सब कुछ एफएसएसएआई के द्वारा ही देखा जाता है। अब ये कैसे ये चीजें निगरानी रखी जाती हैं मैं आपको बताता हूं। बेसिकली इसमें थ्री टीयर सिस्टम आपको देखने को मिलेगा। मतलब कोई भी फूड आइटम जब यहां पर एफएसएसएआई को रेफर किया जाता है इंपोर्ट क्लियरेंस के लिए, क्योंकि अगर वो भारत में एंटर करेगा कोई भी फूड आइटम तो उसको एफएसएसएआई के निगरानी से होकर गुजरना पड़ेगा। तो यहां पर क्या है कि थ्री टीयर सिस्टम बनाया गया है वेरिफिकेशन के लिए। एक तो है स्क्रूटनी ऑफ डॉक्यूमेंट, मतलब जो फूड आइटम्स आ रहा है उससे रिलेटेड जो डॉक्यूमेंट्स हैं उसकी प्रॉपर जांच होती है, स्क्रूटनी होती है। फिर विजुअल इंस्पेक्शन होता है और फाइनली यहां पर सैंपलिंग एंड टेस्टिंग होती है। इन तीनों चीज से गुजरना होता है तभी कोई फूड आइटम भारत में एंटर कर सकता है। और इनफैक्ट आप देख सकते हो यहां पर इसको इंप्लीमेंट करने के लिए जो एफएसएसएआई के स्पोक्स पर्सन है उनके द्वारा बताया गया कि जो इंपोर्टेड फूड आइटम्स हैं for their safety and quality, FSSAI ने क्या कर रखा है कि नोटिफाइड ऑथोराइज्ड ऑफिसर्स को अपॉइंट कर रखा है। बेसिकली क्या है, जैसे मान लो भारत है, उसमें बहुत सारे पोर्ट्स हैं हमारे पेनिनसुलर रीजन में, ठीक है, बहुत सारे पोर्ट्स आपको देखने को मिलेंगे। अब फूड आइटम्स तो भारत के किसी भी पोर्ट पर आ सकता है, तो इस तरह के बहुत सारे पोर्ट्स हैं हमारे देश में जहां से फूड आइटम्स भारत के अंदर एंटर करते हैं। तो वहां पर उस पोर्ट पर निगरानी रखने के लिए एफएसएसएआई ने बहुत सारे ऑफिसर्स को तैनात कर रखा है ताकि वो उसकी जांच कर सकें। तो जब यहां पर उसकी सैंपलिंग, मतलब कि डॉक्यूमेंट्स चेक किया जाता है, फिर विजुअल इंस्पेक्शन होता है और फाइनली जो सैंपलिंग होती है, टेस्टिंग होती है, तो यहां पर अगर वो एफएसएसएआई के स्टैंडर्ड को मीट करता है तब तो उसको एनओसी जारी कर दिया जाता है, नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट, और उसको भारत में एंटर करने दिया जाता है। लेकिन अगर वो एफएसएसएआई के स्टैंडर्ड से मीट नहीं करता तो उसको नॉन कंफर्मिंग रिपोर्ट जारी की जाती है और उस केस में वो भारत के मार्केट में एंटर नहीं कर पाता, ये ध्यान रखिएगा। और सिमिलरली मैं आपको बता दूं, अब हो सकता है कि बहुत सारे आइटम्स भारत में एंटर करो, मान लो अगर आप कोई फूड इंपोर्ट करा रहे हो, मान लो कोई ब्रेड आप इंपोर्ट करा रहे हो, कोई भी कोई भी चीज हो सकता है, राइट। अगर आप उसको इंपोर्ट करा रहे हो और अगर आपको खुद लगता है कि वो भारत के मार्केट में आ गया है, वो सही नहीं है हमारे हेल्थ के लिए, उसने जो जो एक्सपोर्टर है, जो मान लो यूरोप में बैठा कोई एक्सपोर्टर है, उसने गलत सामान आपको भेजा है, तो आप खुद से भी एक्शन ले सकते हो और एफएसएसएआई को बता सकते हो कि ये ये स्टैंडर्ड्स को मीट नहीं कर पा रहा है। तो ये सुविधा भारत के अंदर यहां पर दी गई है। और साथ ही साथ मैं आपको ये बता दूं कि एफएसएसएआई ने यहां पर खुद का risk management system RMS risk management system जो है इसको इंप्लीमेंट कर रखा है। मतलब जहां से ये जिस जिस पोर्ट से ये एंटर करता है वहां पर बेसिकली जो एक सिंगल विंडो क्लियरेंस सिस्टम होता है ना, वहां पर SWIFT system, that is single window interface for facilitating trade. तो वहां पर क्या होता है, जैसे कोई फूड आइटम इस पर्टिकुलर कंपनी से आया उसको सिस्टम में फीड किया जाता है, तो वो सिस्टम अपने आप बता देगा कि पहले उसका रिकॉर्ड कैसा रहा है, वो जो मैन्युफैक्चरर है, जो एक्सपोर्टर है जिसने पहले भेजा था, क्या वो सही है कि नहीं, क्या पहले उसने गलत आइटम भेज रखा है कि नहीं। तो अगर मान लो पहले उसने गलत आइटम भेज रखा होगा तो ऑफिसर्स को तुरंत यहाँ पर अलर्ट हो जाएगा कि उस, उस सामान को अच्छे से चेक करिए कि उसमें गड़बड़ी काफ़ी हो सकती है। ठीक है, तो ये भी चीज़ होता है। लेकिन देखो बहुत सारे चैलेंजेस हैं। आप सोचिए कितने सारे फूड आइटम्स भारत में आते होंगे डेली बेसिस पर, तो अब क्या आपको लगता है कि इतना ईजी होगा हर एक चीज़ का प्रॉपर टेस्टिंग, सैम्पलिंग? और इसीलिए देखिए यहाँ पर कई बार प्रॉब्लम्स भी फेस करनी पड़ती है। मैं आपको बताता हूँ, जैसे मान लो अगर मैं कहता हूँ यूरोप के अंदर, जैसे सपोज, अ, फ्रांस है, ठीक है, और यहाँ पर इंडिया है, तो फ्रांस में जो स्टैंडर्ड सेट किए गए हैं, जरूरी थोड़ी है कि वो भारत के द्वारा जो स्टैंडर्ड सेट किए गए हैं वो सेम हो। हो सकता है कि लीनियंट स्टैंडर्ड हो फ्रांस के अंदर, और जब, क्योंकि फ्रांस को तो लग रहा है कि वो सही है वो फूड प्रोडक्ट, और जब वो भारत आता है तो भारत में हो सकता है कि हमने स्ट्रिक्ट स्टैंडर्ड सेट किए हों, तो उसकी वजह से वो कई बार रिजेक्ट हो जाता है। तो इसमें कोई गलत नहीं है, फ्रांस के रेगुलेटरी के द्वारा वो सही है, लेकिन इसकी वजह से इश्यूज आते हैं। दूसरा यहां पर क्या है ना कि देखो भारत के अंदर 100 पोर्ट्स ऑफ एंट्री है, मतलब कि बहुत सारे पोर्ट्स हैं, 100 से ज़्यादा यहाँ पर पोर्ट्स ऑफ एंट्री है। तो वहाँ पर क्या आपको लगता है कि सारे फूड टेस्टिंग, कलेक्शन सबकी फैसिलिटी होगी? नहीं होगी। और इसी की वजह से क्या होता है कि यहाँ पर कई बार इश्यूज आते हैं, और कई इंपोर्टर्स ने क्या किया है कि इस तरह की जो पोर्ट्स जहाँ पर ये फैसिलिटी नहीं है वहाँ पर फूड आइटम्स मंगाना ही बंद कर दिया है। और कई बार ट्रेसिबिलिटी का भी इशू आता है। जैसे मान लो अगर कोई आटा है, अब आटा बनने में हो सकता है कि कहीं से गेहूं किसी दूसरे एग्रीकल्चर फील्ड से, अमेरिका के एग्रीकल्चर फील्ड से गेहूं का उत्पादन हुआ होगा, फिर वो यूरोप गया होगा, वहाँ से वो आटा में कन्वर्ट हुआ होगा, फिर वहाँ से पैकेजिंग कहीं दूसरे देश में हुआ होगा, वो भारत एंटर किया होगा। तो उसको प्रॉपर ट्रे-, ट्रेसिंग करना भी कई बार इश्यूज आ जाते हैं, जिसकी वजह से ये चैलेंजेस हैं। तो आई होप कि दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ भारत के ही प्रोडक्ट, प्रोडक्ट्स जो है वो रिजेक्ट होते हैं फॉरेन कंट्रीज में, भारत भी कई ऐसे प्रोडक्ट्स हैं जो रिजेक्ट करता रहता है। तो यही मैं आपको बताना चाहता था। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या, क्या आप बता सकते हो डाइऑक्सिन ये कौन से चीज़ से रिलेटेड है? ये चार ऑप्शन में आपको बताना है कौन से चीज़ से रिलेटेड है। इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने आपको बताया, अगर आप UPSC की तैयारी कर रहे हैं, कोई भी बैच चाहते हैं, you can simply use this code ANKITLIVE to get maximum discount. And I hope कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।